हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट बात शेयर करने जा रहे हैं। दुनिया का कोई ताकत आपको कुछ भी नहीं सिखाता था। किसी माई के लाल में हिम्मत नहीं कि आपको कुछ सिखा दे, किसी में नहीं। आप पूछेंगे कि सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं, ये तो बहुत ही ऑफेंसिव आप शब्द का प्रयोग कर रहे हैं। बिल्कुल सही बात है दोस्त, दुनिया की कोई ताकत में हिम्मत नहीं कि आपको कुछ सिखा देगा, किसी में नहीं। तब आप हमसे पूछेंगे सर जब कोई सिखा ही नहीं सकता तो फिर इतना सारा सिस्टम का जरूरत क्या है? सिस्टम का जरूरत है दोस्त। क्यों जरूरत है? आपको इसी चीज को तो समझना है। सिर्फ एक ही इंसान है जो आपको कुछ भी सिखा सकता है और वो आप खुद हैं। जब तक आप नहीं चाहेंगे कि हमको कुछ सीखना है तब तक दुनिया कोई ताकत आपको सिखा नहीं सकता। एक छोटा सा उदाहरण देते हैं, जैसे आपके पिताजी, आपके सर, आपकी माताजी आपको बोलते हैं कि बेटा तू ये काम कर ले तू बहुत आगे चला जाएगा। क्या बेटा वो काम करता है? बेटी वो काम करती है? घर के बच्चे वो काम करते हैं? क्योंकि वो अपने धुन में होते हैं, वो नहीं करते हैं, ग्रो नहीं करते हैं, बाद में चल के उनको दिक्कत होती है। क्योंकि जब तक आप नहीं चाहेंगे कि हमको जीवन में कुछ करना है तब तक कोई आपको आगे नहीं बढ़ा सकता। बाबू, जिंदगी में आगे बढ़ना है दोस्त तो सबसे पहले ये आपके अंदर में लगन होनी चाहिए, आपके अंदर में वो बर्निंग डिजायर होनी चाहिए, वो आग होनी चाहिए कि हमको कुछ पाना है, तभी आप कर सकते हैं। नहीं तो हम आपको बोलेंगे, आप देखिए यूट्यूब पे कम से कम करोड़ों वीडियो होगा, आपके पिताजी, आपके माताजी, आपके टीचर आपको रोज बोलते होंगे कि बेटा पढ़ ले बेटा, बेटा जीवन में कुछ करना है बेटा, ये कर ले बेटा, वो कर ले बेटा। लेकिन बेटा क्या कर रहा है? बेटा के अंदर में वो आग है ही नहीं, क्योंकि माँ, पिताजी, टीचर सब लोग भुक्तभोगी हैं। सब लोग जानते हैं कि अगर बेटा नहीं पढ़ पाया तो बेटा कुछ नहीं कर पाएगा आगे चल के, वही कोई छोटा मोटा काम करेगा। क्या कोई पिताजी, कोई माँ, कोई टीचर ये चाहते हैं कि मेरा जो चेला है, मेरा जो शिष्य है, मेरा जो स्टूडेंट है, मेरा जो बेटा है, वो कोई छोटा काम करे? कोई भी माता पिता अपने बच्चे को छोटा काम नहीं करने देना चाहते। इस सिलसिले में हम आपको कुछ बात बताना चाहते हैं दोस्त, ध्यान से सुनिएगा, बहुत मजा आएगा। सबसे पहला बात क्या है कि आपको अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए कि हम ये कर सकते हैं। जब तक आपके ऊपर भरोसा नहीं होगा आप कुछ नहीं कर पाएंगे दोस्त। खुद के ऊपर भरोसा होना चाहिए, सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आप कर सकते हैं। पहला काम क्या होना चाहिए दोस्त? सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, आत्मविश्वास होना चाहिए कि हम कर सकते हैं। अगर जिस समय आपको ये बात ध्यान में हो जाएगा कि हम कर सकते हैं, आप कर लेंगे, नहीं तो आप नहीं कर सकते हैं।
कुछ इसी पे तर्क आपको देते हैं। जोश जोश में हम लोग कोई काम शुरू तो कर लेते हैं, लेकिन बीच में ही छोड़ देते हैं। काम शुरू तो किया बट बीच में ही छोड़ दिया, सफलता कहां से मिलेगी? जैसे एक प्रॉब्लम को आप शुरू करते हैं, मैथ्स का सम होता है, बनाना शुरू करते हैं, आप बीच में ही छोड़ देंगे। आप बोलेंगे सर मेरा सॉल्यूशन नहीं आया। कैसे आएगा सॉल्यूशन? आप बीच में क्यों छोड़ दिए? सॉल्यूशन तभी आता है जब आप पूरे प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। जब तक आप प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करेंगे सॉल्यूशन नहीं आएगा। तो प्रॉब्लम को सॉल्व करना is more important till end, अंत तक प्रॉब्लम को सॉल्व करना पड़ेगा सॉल्यूशन के लिए। क्लियर है? उसके बाद जब भी हम लोग कोई काम करते हैं तो ये सोचते हैं कि हम अभी काम करना शुरू किए और अभी रिजल्ट आ जाए। हम लोग के अंदर में धैर्य नहीं है दोस्त। तो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, हम लोग को धैर्य होना चाहिए। धैर्य होना चाहिए। धैर्य नहीं होगा आप कुछ नहीं कर पाएंगे। हम लोग समझते हैं कि फोटोकॉपी मशीन है भैया, इधर से लगाया इधर से प्रिंट होके आ गया, ऐसा थोड़ी होता है। हर काम को समय देना पड़ता है। एक बीज बोते हैं आज, फल लगता है पांच साल के बाद। आपके पिछले वीडियो में हम इस सबका चर्चा किए थे कि धैर्य होना कितना जरूरी है कि इंसान के अंदर में ग्रो करने के लिए, सफल पाने होने के लिए, सफलता पाने के लिए। सबसे बढ़िया बात आपको बताते हैं, आप कोई भी चीज सीखना चाहते हो, आप बोलते हो कि sir I want to learn English, I want to speak English in front of anyone where there are people, I just want to. How is it possible? Just you watch people, oh he is speaking English, what a nice person he is, वाह ग्रेट ऑसम। आप फटाफट सब कुछ को बारे में सोचते हैं कि हम भी काश ऐसा ही बोलते हैं, बोलते हैं ना कि हम भी बहुत अच्छा इंग्लिश बोल रहे होते। Yes that is true, you want to be and you should be. लेकिन क्या होता है, हम लोग सोचते हैं कि अंग्रेजी बोलेंगे और फलना फलना जैसा बोलेंगे। यूट्यूब पे बहुत सारे लोग बोलते हैं कि दस दिन में सीख जाएंगे, बीस दिन में सीख जाएंगे, एक महीने का कोर्स है सीख लेंगे, कर लेंगे। भैया कहाँ सीख पाते हैं? जो सिखा रहे होते हैं खाली एक बार उनसे पूछ लीजिए, भैया आपको सीखने में कितना दिन लगा था? बस भैया कोई दाल भात का कवर नहीं है कि उसे मिलाया मुंह में डाल लिया हो गया। Rome was not built in a day. एक दिन में कुछ भी नहीं होता, तीस दिन में कुछ भी नहीं होता दोस्त। तीस साल लग जाएंगे तो भी आप नहीं सीख पाएंगे जब तक आपको अपने अंदर चाहत नहीं होगी। चाहत होगी तो वो तीस साल तीन महीने में बदल सकता है, ठीक है, तीस साल तीन महीने बदल सकता है। अगर चाहत नहीं होगी तो वो तीन जन्म भी हो सकता है।
ठीक है, कोई भी चीज सीखना चाहते हो आप, फिजिक्स हो, मैथमेटिक्स हो, चाहे इंग्लिश बोलना हो, दुनिया का कोई भी काम हो, आपको अपने अंदर में बर्निंग डिजायर होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? एकदम बर्निंग डिजायर होनी चाहिए, बर्निंग डिजायर होनी चाहिए। जब तक ये नहीं होगी आप नहीं सीख पाएंगे। आपके अंदर मतलब ज्वलंत इच्छा होनी चाहिए किसी चीज को पाने की, तब आप जरूर सीख जाएंगे। एक छोटा सा एग्जाम्पल देंगे, आपको बहुत मजा आएगा। एक छोटे से बच्चे की कहानी, आपकी कहानी, हमारी कहानी, आपके पिताजी, आपकी माताजी, पूरे दुनिया की कहानी। याद कीजिए अपना वो दिन जब आप एक साल के रहे होंगे, आप अपने आस पड़ोस में बच्चे को देखे होंगे। एक साल का बच्चा तो आपके आसपास में होगा, एक साल, सवा साल, नौ महीने, दस महीने का बच्चा तो होगा। याद कीजिए वो दिन जब आप चलना शुरू किए होंगे। कैसे चलना शुरू किए होंगे? आप अपनी मम्मी का साड़ी पकड़े होंगे, पापा का पैंट पकड़े होंगे, भैया का पैर पकड़े होंगे, आपने चारपाई का, चौकी का, पलंग का डंडा पकड़े होंगे। खड़ा होने का कितना कोशिश किए होंगे आप, हर बार गिरे होंगे और आपके बम बम में चोट लगी होगी। आप अंदाजा लगाइए, क्या उस चोट से आप रुक गए थे? आप नहीं रुके थे उस चोट से। फिर आप खड़े हुए, फिर गिरे, फिर चोट लगी, फिर खड़े हुए, फिर गिरे, फिर चोट लगी, फिर खड़े हुए, फिर गिरे, फिर चोट लगी होगी। चलते चलते मुंह के बल गिरे होंगे, ओठ कट गया होगा, सर में चोट लगी होगी। क्या आप चलना छोड़ दिए? क्या आप रुक गए? नहीं, आप नहीं रुके। और रिजल्ट आपके सामने है कि आज आप चल रहे हैं, दौड़ रहे हैं, दुनिया का हर काम कर रहे हैं आप। तो फिर यही वाला चीज आप अपने लाइफ में क्यों नहीं यूज करते हैं? सोचिए, बचपन में हम यही काम किए और आज वो काम नहीं कर रहे हैं। क्यों नहीं कर रहे हैं हम लोग? खुद को देखिए ना, हम क्या थे जब हम एक साल के थे, हम कितना कोशिश किए। हरिवंश राय बच्चन जी का कहा, ये कविता, कौन सा कविता था? हाँ, कोशिश करने वालों को कभी हार नहीं होती। ठीक है, वो कविता क्या है? यही तो है ना वो कविता भी। बहुत सारे एग्जाम्पल है दोस्त हम लोग के लाइफ में, क्यों नहीं उसको हम लोग ध्यान देते हैं? कोशिश जरूर कीजिए, कभी हार नहीं मानिए, बीच में मत छोड़िए। कभी इस पार से उस पार जाना हो, बीच समुद्र में चले जाएं, बीच नदी में चले जाएं, बोले कि अब हम नहीं जाएंगे, ये कोई क्या मतलब हुआ भाई? डूब के मरने वाली बात है, सुसाइड आप कर रहे हैं। अरे ट्राई तो कीजिए, उस पार आप जरूर चले जाएंगे। क्यों नहीं ट्राई कर रहे हैं? कोशिश कीजिए, आप जो चाहते हैं वो आपको मिलेगा, आप जो चाहते हैं वो मिलेगा, बस कुछ चीज को ही तो ध्यान देना है। सबसे बड़ा बात, एक छोटा सा कहानी सुनाते हैं, बहुत मजेदार कहानी है।
पानी की टंकी वाला कहानी है दोस्त। पानी की टंकी वाला कहानी हम बार-बार इसलिए आपको सुनाते हैं क्योंकि इसमें बहुत दम है दोस्त, ये जीवन का सार है। छोटा सा एग्जाम्पल देते हैं, आप समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत लाजवाब एग्जाम्पल है। इसको जितना बढ़िया से समझिएगा दोस्त, लाइफ उतना इजी हो जाएगा आपका, लाइफ उतना इजी हो जाएगा। आप बोलते हैं कि सर हमको इंग्लिश सीखना है, चलिए हम आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल इंग्लिश पे ही देते हैं, because English is very important these days, because without English you can't read, you can't do anything. बहुत जरूरी है दोस्त English. So people are just saying sir how can I speak English fluently. आप सब लोग चाहते हैं कि within a short period of time I want to learn. कैसे पॉसिबल है भैया? दाल भात का खबर है कि साने मुंह में डाल लिया, खाओ गया, मेरा पेट भर गया। It is not feasible at all. इसके लिए वक्त देना पड़ता है, प्रैक्टिस करना पड़ता है, खुद पे भरोसा रखना पड़ता है और मेहनत करनी पड़ती है भैया। सिंपल, सौ सवाल का एक जवाब आपको मेहनत करना पड़ता है। देखिए कैसे करना है आपको। जैसे आपको इंग्लिश बोलना है, चलिए हम आपको इंग्लिश पे ही आप एग्जाम्पल आज देते हैं। आपको इंग्लिश बोलना है, आप बोलेंगे सर हम इंग्लिश कैसे सीखें, इंग्लिश कैसे बोलें, इंग्लिश कैसे बोलें, कैसे सीखें, कैसे प्रैक्टिस करें, सब एक ही तरह का सवाल है। How to, how to, how to, how to, how to. चलिए अब how to का आंसर देखते हैं। ये मान लेते हैं आपका पानी का टंकी है, ठीक है, इसमें यहाँ नल लगा हुआ है। आप देखते हैं, आपको एग्जाम्पल में बताए होंगे कि यहाँ नल जो होता है थोड़ा सा ऊपर लगा रहता है ताकि लीकेज ना हो। अगर नीचे लगा देंगे ना, बॉटम कर्व होता है ना, नल जब भी लगता है तो ये कर्व वाला पार्ट से ऊपर लगता है, ठीक है। और आप बोलते हैं कि भैया हमको अंग्रेजी सीखना है, ठीक है भैया अंग्रेजी सीखना है। अब अंग्रेजी सीखना है तो अंग्रेजी सीखने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको? इस टंकी में क्या भरेंगे? इस टंकी में अगर आप दूध भरेंगे तो नल खोलेंगे तो क्या निकलेगा? दूध निकलेगा। पानी भरेंगे तो पानी निकलेगा, शरबत डालेंगे तो शरबत निकलेगा, अंग्रेजी डालेंगे तो अंग्रेजी निकलेगा। ये टंकी क्या है? मेरा दिमाग है। ये टंकी क्या है? दिमाग है दोस्त, ठीक है। शुरू में आप यहां पर मोटर से ऐसे यहां से गिर रहा है, मान लेते हैं इंग्लिश। मोटर से क्या निकल रहा है? इंग्लिश। क्या निकला? इंग्लिश लिखना मोटर से। और ये मोटर कहां भरना शुरू किया? नीचे। आप सोचते हैं कि सर हम इंग्लिश डालना शुरू किए, इंग्लिश भरा, थोड़ा सा भरा, सर इंग्लिश निकल नहीं रहा है मेरे मुंह से। भैया आप शुरू में जब मेहनत करते हैं ना, उसका आउटपुट नहीं आता है, बिल्कुल ही नहीं आता है। क्यों नहीं आता है?
ये जब तक नल का जो टोटी है यहाँ तक जब तक आपका पानी नहीं आएगा, इंग्लिश नहीं आएगा, तब तक एक भी बूंद नहीं गिरेगा। आपको क्या लगेगा, मेरा सारा मेहनत वेस्ट हो रहा है, अब हम काम छोड़ देंगे। यही हम लोग करते हैं। हम लोग दस दिन मेहनत करते हैं और ग्यारहवां दिन सोचते हैं कि रिजल्ट आ जाना चाहिए। भैया कैसे आएगा रिजल्ट ग्यारहवां दिन? इसलिए हम लोग छोड़ देते हैं काम को बीच में ही। मेहनत बहुत लगता है, आउटपुट जीरो आता है। मेहनत बहुत लगता है, आउटपुट जीरो आता है, तो हम लोग सोचते हैं कि भैया अब हमसे नहीं होगा, काम को छोड़ दीजिए, डिस्पोज कर दीजिए, इस काम बंद कर दीजिए। यही हम लोग करते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बोलते हैं कि नहीं, थोड़ा और मेहनत कर लेते हैं। वो थोड़ा और मेहनत करते हैं, जी तोड़ मेहनत करते हैं, और जैसे ही ये टोटी तक पानी पहुंचता है, यहां से बूंद बूंद गिरता है। तब लोग क्या बोलते हैं पता है? बोलते हैं साला इतना मेहनत किए यार, पागल की तरह मेहनत किए और रिजल्ट नहीं आ रहा यार। मेहनत इतना किए और पाँच रुपया कमा रहे हैं, दस रुपया कमा रहे हैं, सौ रुपया कमा रहे हैं। सौ रुपया के टर्म में आपको पता है कि जल्दी समझ में आ जाएगा, बस थोड़ा सा ही कर पा रहे हैं दोस्त, इतना मेहनत करके रिजल्ट इतना सा, ये कैसे संभव है? छोड़ दो इसको साले, इसमें काम में कोई आउटपुट नहीं आ रहा है, छोड़ दो इसको। आप फिर छोड़ देते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बोलते हैं नहीं भाई थोड़ा और मेहनत करते हैं, तो जैसे जैसे पानी का टंकी भरता जाता है इसकी धार तेज होते जाती है। जैसे जैसे आप भरते जाते हैं वैसे वैसे इसकी धार तेज हो जाती है। मतलब भैया जैसे जैसे आप इंग्लिश इसका प्रैक्टिस करेंगे, इंग्लिश प्रैक्टिस, इंग्लिश प्रैक्टिस जितनी अधिक होते चली जाएगी, आपके मुंह से भी इंग्लिश उतना तेज निकलता चला जाएगा। तो आप क्यों नहीं करते हैं भैया ये वाला काम? क्यों डर के छोड़ देते हैं बीच में? उस सिर्फ एक कारण से कि हमको आउटपुट बहुत थोड़ा मिल रहा है। आउटपुट थोड़ा नहीं मिलता, फाउंडेशन को मजबूत करने में पूरा मेहनत जाता है भैया। आपको याद होगा, एग्जाम्पल दिए होंगे हम आपको, सारा मेहनत, उतना सारा मेहनत जमीन के नीचे दब जाता है, मजदूर का, मालिक का पैसा दब जाता है, बिल्डिंग नहीं दिखती है। बिल्डिंग तब दिखती है जब उतना मेहनत होने के बाद बिल्डिंग का स्ट्रक्चर दिखता है, उसके पहले नहीं दिखता है दोस्त। आपको भी अगर अंग्रेजी सीखना हो कि बेहतर इंग्लिश कैसे सीखें, तो आपको भी यही करना पड़ेगा। Initially you have to practice. आपको ये नहीं देखना है कि हमको ग्रामर आता है कि नहीं आता है, हमको स्ट्रक्चर आता है कि नहीं आता है, हमको कंस्ट्रक्शन आता है कि नहीं आता है, मेरे वोकैब अच्छी है कि नहीं है, कोई मायने नहीं रखता दोस्त। आपका सबसे एक चीज़ मायने रखता है, बोलना। एक और एग्जाम्पल दें आपको, सबसे लाजवाब एग्जाम्पल दे देते हैं। एक छोटा सा बच्चा, आप अपना ही लीजिए सर, हम आप ही का एग्जाम्पल बार बार देंगे, आप अपना एग्जाम्पल लीजिए और एक अंग्रेज के बच्चे का एग्जाम्पल लेते हैं, दोनों का एग्जाम्पल लीजिए, अपना और अंग्रेज के बच्चे का। जब आप लोग एक साल के थे, आप लोग क्या, आपके मम्मी आपके पापा क्या आपको इंग्लिश का या हिंदी का अल्फ़ाबेट सिखाए थे?
सिखाए थे कि बेटा क से कबूतर, ख से खरगोश, A for apple, B for ball, सिखाए थे? नहीं सिखाए थे। लेकिन आप सीखे ना, बोले ना कौआ आ आ, बोले ना बी फॉर बॉल, बॉल, गेंद, मम्मा पानी, मम। कौन सिखाया आपको? क्या सीखे? कौन सा किताब पढ़े? जब बच्चा क्लास दो साल का होता है वो सारा बात बोलने लगता है। कौन सा टेंस सीखा, कौन सा ग्रामर सीखा, वो कहां से सीख लिया? वो कुछ नहीं सीखा, लेकिन सब काम वो किया, सब कुछ बोला। अरे पढ़ना तो तब शुरू करता है जब वो चार साल पांच साल का होता है, तब उसके मम्मी पापा उसको एल के जी यू के जी में दाखिला देते हैं, तब वो कुछ सीखना शुरू करता है, कब कुछ कलम पकड़ना शुरू, पेंसिल पकड़ना शुरू करता है। भैया इनिशियली किसी को जरूरत नहीं होती है कोई भी ग्रामर की, कोई भी चीज की। सबसे बड़ा चीज होता है उसका कोशिश। वो कोशिश करता है बोलने का, आप बोलवाते हैं, वो सबसे पहले आपको ऑब्जर्व करता है। पता है आपको, एक छोटे से बच्चे को देखिएगा, आप दो भाई आपस में मम्मी पापा भाई बहन कोई लड़ता रहेगा ना, तो छोटा सा बच्चा आपको देखता रहेगा ऐसे, क्या हो रहा है, वो आपको सिर्फ देखता है, यानी कि वो आपको ऑब्जर्व करता है। और जैसे जैसे आप करते हैं वैसे वैसे वो भी करता है। आपको भी तो ऑब्जर्व करना चाहिए। आप टीवी देखते हैं, मोबाइल देखते हैं, आपके पास सबसे बढ़िया तो मोबाइल है भैया, यूट्यूब पे कम से कम करोड़ों वीडियो है, बहुत सारा हजारों ऐप है। एक बार आप खोलिए देखिए उसमें कितना सारा चीज दिखता है, है ना, कैसे बोल रहा है। न्यूज देखते हैं आप, इंग्लिश न्यूज देखिए ना, इंग्लिश एंकर को देखिए जो इंग्लिश में बोल रहे हो। बीबीसी देखिए ना, सबसे बढ़िया है बीबीसी, लाजवाब बोलते हैं वो लोग, कमाल का बोलते हैं। ऑब्जर्व तो कीजिए ना, कैसे वर्ड का यूज कर रहे हैं, कैसे प्रोनाउंस कर रहे हैं उसको, कैसे उसको यूज कर रहे हैं। Just you do it, follow it, copy it. हम लोग को यही तो काम करते हैं भैया, पूरा दुनिया कॉपी ही करता है, आप भी कॉपी कीजिए ना, ऑब्जर्व कीजिए ना, जैसे वो करता है वैसे देखिए, सीखिए और वैसे ही कीजिए। अरे भैया डांस भी तो वैसे ही करता है ना, लोग यूट्यूब पे खोल लेता है और डांस का स्टेप्स करके सीखता है और उतना अच्छा डांस करता है। बाबा जैक्सन शायद ऐसा ही कुछ था, हम भी एक बार वीडियो देख रहे थे, बाबा जैक्सन ऐसे तो डांस सीखा है यूट्यूब पे मोबाइल से। जब वो देख देख के माइकल जैक्सन जैसा डांस कर सकता है, इतने सारे बच्चे डांस सीख सकते हैं सिर्फ यूट्यूब से, आप यूट्यूब को देख के नहीं सीख सकते हैं भैया। भैया उसको करने के लिए भी लगन चाहिए और जोश चाहिए, बर्निंग डिजायर चाहिए। जब तक वो नहीं होगा हम ग्रो नहीं कर सकते। एकदम सिंपल फंडा है बाबू। वो करने के लिए आपके अंदर में बर्निंग डिजायर होनी चाहिए, तभी आप सीख सकते हैं। एक बार कोशिश करके तो देखिए, कैसे नहीं सीख पाएंगे आप। दुनिया कोई ताकत आपको सीखने से रोक नहीं सकता बाबू, आप सबसे अच्छे हो सकते हैं, you should be the best. लेकिन क्यों नहीं हो पाते हैं पता है? आप बोलेंगे सर कोई नहीं सीखा, फलना नहीं सीखा, चिल्ला नहीं सीखा। अरे आप हजार का एग्जाम्पल दीजिएगा नहीं सीखा, हम सिर्फ एक का एग्जाम्पल देंगे तो सीखा।
भैया आप ये देखिए, क्लास में 50 बच्चे होते हैं, रोल नंबर सिर्फ एक, एक ही का होता है। तो सफल होने वाले मुट्ठी भरी लोग हैं। जनसंख्या हमारे यहां 140 करोड़ है, मुट्ठी भरी लोग सफल हैं। तो आपको 140 करोड़ के हुजूम में रहना है कि मुट्ठी भर लोगों के हुजूम में रहना है? अगर मुट्ठी भर में रहना है तो मेहनत कीजिए, 140 करोड़ में रहना है तो जैसे आप हैं वैसे तो ठीक ही है, जिंदगी चली रही है, दाल रोटी चली रहा है, परेशानी किस बात की। मेहनत कीजिए दोस्त, अंदर में जुनून लाइए, जोश लाइए, ताकि आप भी कुछ कर सकें, अपने अंदर तूफानी बदलाव ला सकें। जरूर कोशिश कीजिए दोस्त, जरूर आप सफल होंगे। दुनिया कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती सफल होने से। बेस्ट ऑफ लक दोस्त, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.